हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चावल के मुरकू। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक katori chawal लिया है। और ये जो बारीक बारीक वाले चावल होते हैं ना, खंडा चावल या broken rice जिसे बोलते हैं, ये वही वाले चावल है। वैसे तो आप कोई भी चावल से इसे बना सकते हैं, पर ये वाले चावल अगर मिलते हैं आपको तो आप इसी से बना करके देखिए, क्योंकि इसे पकाने में बहुत आसानी होती है और ये बहुत बारीक बारीक बनती है। चावल को हम दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। जिस कटोरी से मैंने चावल लिया था उसी कटोरी से मैंने आठ कटोरी यहाँ पर पानी डाला है। या आप इतना डालिए कि ये जो चावल हम बनाएंगे ना वो बिल्कुल गीला गीला सा भात बनना चाहिए, खिचड़ी जैसे होती है ना उसी तरह से इसे हमें पकाना है, बिल्कुल गीला सा। अब यहाँ पर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच इसमें हम जीरा डालेंगे, आधा चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च। आप यहाँ पर डालना चाहें तो अजवाइन या काली मिर्च भी डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने तीन से चार सीटी लगा लिया है इसे, और चम्मच से इस तरह से हम इसे फेंट लेंगे। इस डिश की एक और अच्छी बात भी है, अगर आपके घर में कोई भी कार्यक्रम हुआ है या बहुत सारे मेहमान आते हैं और कभी चावल हमारा बच जाता है ना बहुत सारा, तो आप उसे इस तरह से खिचड़ी के जैसे पका लीजिए और उसे भी इसे बना सकते हैं बचे हुए चावल से। तो इसके लिए भी ये बेस्ट ऑप्शन है। मेरे पास ये वाला सांचा है, तो सबसे पहले इसमें तेल लगा लेंगे और ये जो स्टार वाला होता है ना, इससे थोड़ा सा मोटा निकलता है, तो इसी में हम बनाएंगे इसे। तेल लगा लेंगे, उसके बाद इसे चम्मच से थोड़ा थोड़ा डाल लेंगे। एक प्लास्टिक की पॉलीथीन बिछा लेंगे, उसके ऊपर हमें इसे बनाते जाना है। तो ये वाला सांचा भी दो प्रकार से होता है, एक ऊपर से जो घुमाने वाला होता है और ये मेरे पास जो है वो थोड़ा सा गन टाइप का है। आप इसे बहुत ज़्यादा गर्म में नहीं बनाइए, जैसे ही ये ठंडा हो जाए उसके बाद आप बनाइए इसे। अगर आप गरम गरम में बनाते हैं ना तो इसके छोटे छोटे से पीसेस निकलते हैं, इस तरह से चकली जैसे चकली के साइज का नहीं बनता है। तो ठंडा होने दीजिए अच्छे से आप इसे, उसके बाद में बनाइए तो ये ठीक ठाक बनेगी। तो देखिए एक katori chawal से मैंने बहुत सारे बना करके तैयार किए हैं। आप इसे जितना दिन भी चाहें आप स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी कुछ हल्का फुल्का सा खाने का मन हो या बच्चों को कभी भी भूख लग जाती है तो आप इसे तल करके फटाफट दे सकते हैं। वैसे तो ये recipe बहुत पुरानी है, जब हम लोग छोटे थे ना उस समय बहुत सारी चीज़ें जो होती थी बच्चों के लिए खाने का जो option होता था ना वो बहुत कम होता था।
पहले के जो लोग थे ना, वो ये सारी चीज़ें बना करके रखते थे हमारी दादी नानी लोग। और जब भी हमें भूख लगती या कभी भी टाइम पास खाना है कुछ चाय के साथ में तो ये सारी चीज़ें मिलती थी खाने के लिए। तो जब भी हम इसे खाते हैं ना तो पुराने दिन याद आते हैं और ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो चाय के साथ खाने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है ये और इससे कोई नुकसान भी नहीं है। तो आप इसे घर में बना करके रख सकते हैं और बहुत जल्दी ये बन बन भी जाती है। कोई भी ज़्यादा मेहनत का काम नहीं है इसे बनाने में। ये दो दिन में ही सूख करके तैयार हो गई है और ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये तल करके आ रही है ऊपर। और खाने में तो ये बहुत टेस्टी लगती है, आपने तो इसे खाया भी होगा। बहुत सारे लोग इसे चावल के आटे से भी बनाते हैं, पर ये सरल तरीका है इसे बनाने का। कभी भी चावल बचा है या कभी फटाफट आपको बनाना है तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।